नमस्कार दोस्तों, मैं Kamlesh SafAL ACADEMY में एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का टॉपिक है Profit and Loss का क्लास थ्री, ठीक है, और टाइप है फोर, क्योंकि हमने इससे प्रीवियस वीडियो में यानी कि क्लास नंबर टू में दो टाइप एक वीडियो में करवा दिया था। आज हम लोग बात करने वाले हैं टाइप फोर का, और इसमें मैंने जैसा कि मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था कि इस टाइप के बहुत सारे लेवल के क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। तो आज भी हम इसमें दो टाइप टच करने वाले हैं, यानी कि आप लास्ट में देखेंगे तो सीपी निकालने के लिए और एक आएगा एसपी निकालने के लिए। फिर नेक्स्ट वीडियो में धीरे धीरे लेवल में बढ़ाता जाऊंगा, यानी कि ये टाइप सबसे ज़्यादा वास्ट है। Profit Loss की बात करें तो ये टाइप बहुत बड़ा है, क्लियर है। इसमें आपको बहुत सारे मिक्सअप क्वेश्चन में करवाने वाला हूँ। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन सुनिए कि a man sold an article at at a loss of कितना, टेन परसेंट। एक व्यक्ति किसी वस्तु को दस प्रतिशत की हानि पर बेचता है। दो तीन तरीके से बताऊंगा मैं इसको, आप अच्छे से पहले इसको देख लें, ठीक है। बोल रहा है कि यदि वह उसे चार सौ रुपये अधिक में बेचा होता, यानी कि पहले उसने बेचा कितने में, दस प्रतिशत की हानि पर बेचा। ये देखिए, पहले उसने बेचा दस प्रतिशत की हानि पर, क्लियर। अब ये बोल रहा है कि यदि वह उसे चार सौ रुपये अधिक में बेचा होता, चार सौ रुपये अधिक में बेचा होता, मोर में बेचा होता है ना, तो उसे दस परसेंट का क्या होता, प्रॉफिट होता। तो आपको मैंने एक बात तो जरूर बताया होगा, रेशियो प्रोपोर्शन से लेकर के जितने भी चैप्टर हमने कराया है लैंग्वेज बेस्ड, उसमें मैंने ये बताया था कि जब कभी भी मोर और लेस दिया हो, मोर या लेस दिया हो, तो वो किसी न किसी का क्या है, अंतर है। मोर और लेस का मतलब ये डिफरेंस है, यानी कि ये तो कंफर्म है कि ये चार सौ रुपये जो है ये किसी न किसी का क्या है, अंतर है। अब किसका अंतर है तो आप ये देखिए, अगर मैं बात करूं दस परसेंट लॉस का तो आप लिखेंगे नब्बे, ये सब बात हो चुकी है। लॉस का मतलब नाइन्टी। अगर मैं बात करूं दस परसेंट प्रॉफिट तो आप बोलोगे एक सौ दस। बात क्लियर है। तो अब ये है कि हमने, आप ऐसे समझो कि हमने नब्बे रुपए में सामान को बेचा था, लेकिन हम अब कितने में बेच रहे हैं, एक सौ दस में, तो कितना अधिक है ये। अब देखो अंतर आ गया, मोर और लेस का मतलब हो गया डिफरेंस। इसका मतलब ये हो गया कि बीस परसेंट जो है, बीस परसेंट वही कितने के बराबर है, चार सौ के बराबर है। बात क्लियर। तो एक परसेंट जो होगा वो कितने के बराबर होगा, तो चार सौ बटे में हो जाएगा बीस, यानी कि बीस रुपए के बराबर होगा। अब मुझे लास्ट में क्या फाइंड करना है, सीपी। तो सौ परसेंट कितने के बराबर, क्योंकि सीपी ऑलवेज फाइंड एट कितने पर, हंड्रेड परसेंट पर। ओके, एसपी हंड्रेड प्लस माइनस परसेंट पर, तो ट्वेंटी और इंटू क्या हो जाएगा, हंड्रेड, आंसर हो जाएगा आपका दो हज़ार।
यानी मेरे कहने का मतलब ये हुआ कि हमने आपको सब कुछ करके दिखाया। मैंने बताया था कि मोर और लेस का मतलब अंतर, तो हमने क्या किया, ten percent less, ten percent loss का मतलब नब्बे, दस परसेंट प्रॉफिट का मतलब एक सौ दस, ये इससे कितना अधिक है तो बीस परसेंट, तो बीस परसेंट अधिक है तो चार सौ रुपये के बराबर है। क्लियर? एक परसेंट अधिक होगा तो बीस रुपये के बराबर होगा, अगर सौ परसेंट अधिक होगा तो दो हज़ार रुपये के बराबर होगा। तो आंसर मेरा आ गया दो हज़ार। लेकिन इसका एक और तरीका है, अगर आप चाहते हैं कि नहीं ये स्टेटमेंट ना लिखें, ये स्टेटमेंट आप नहीं लिखना चाहते हो, सीधे डायरेक्ट यहाँ आना चाहते हैं, यानी कि सीधे डायरेक्ट हम बीस परसेंट इक्वल टू इतने के बराबर, तो हम इसको बना सकते हैं। कैसे? तो अब आप देखिए, ये ट्रिक ध्यान रखना क्योंकि आगे जो भी क्वेश्चन आएगा हम इसी ट्रिक से बनाएंगे। बाकी मैंने आपको कॉन्सेप्ट बता दिया है। देखो, जब कभी भी प्रॉफिट परसेंट दिया हो और लॉस परसेंट दिया हो, आप इसको ऐड कर सकते हो। जैसे कि हमने इलेक्शन वाले क्वेश्चन में करवाया था, है ना, विनर होगा, विनर होगा माइनस करेंगे। एग्जामिनेशन वाले में भी करवाया था, फेल होगा पास होगा जुड़ जाएगा, परसेंटेज की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। अगर फेल फेल है तो माइनस हो जाएगा, अगर पास दोनों पास परसेंट है तो भी माइनस हो जाएगा। सेम ट्रिक यहां चलेगा, profit percent loss percent add हो जाएगा। प्रॉफिट परसेंट हो, ठीक है, दूसरा लॉस परसेंट, सॉरी दूसरा भी प्रॉफिट परसेंट हो तो आप उसको कर देना माइनस, ठीक है। अगर पहला भी प्रॉफिट परसेंट लॉस परसेंट हो और दूसरा भी अगर लॉस परसेंट हो तो भी कर देंगे माइनस। यानी कि आपको ये बात समझ में आ गया होगा कि सेम में क्या होगा, घटेगा, और अपोजिट में क्या होगा, जुड़ेगा। अब आप इस ट्रिक से देखो कितना फास्ट बनेगा क्वेश्चन। डायरेक्ट हम इसको बनाने की कोशिश कर रहे हैं, ये तीस सेकेंड से कम में बन जाएगा, आपको कुछ नहीं लिखना पड़ेगा। जब कभी भी ऐसा क्वेश्चन हो कि एक व्यक्ति किसी वस्तु को दस प्रतिशत की हानि पर बेचता है, अच्छा ये हो गया दस परसेंट की लॉस, ठीक है, और ये हो गया दस परसेंट का प्रॉफिट। क्लियर है? प्रॉफिट और लॉस क्या हो जाएगा बेटा, जुड़ जाएगा, है ना। यानी कि हम ये बोल सकते हैं बीस परसेंट is equal to सीधे डायरेक्ट कितने के बराबर हो जाएगा, चार सौ रुपये के बराबर हो जाएगा। दूसरा मेथड देख लो, तो एक परसेंट is equal to कितने के बराबर होगा, बीस रुपये के बराबर होगा, क्योंकि चार सौ को डिवाइड करेंगे ट्वेंटी से। अब मुझे निकालना क्या है, सीपी। सीपी कितने परसेंट पर निकलता है, सौ परसेंट पर। सौ परसेंट is equal to कितने के बराबर हो जाएगा, दो हजार रुपये के बराबर हो जाएगा। मतलब इस टाइप से भी यही आंसर आ रहा है और इस टाइप से भी यही आंसर आ रहा है, लेकिन इसमें टाइम कम लग रहा है। तो अगर आपको ये बात याद हो जाता है, प्रॉफिट लॉस ऐड होगा, प्रॉफिट प्रॉफिट माइनस होगा, लॉस लॉस माइनस होगा, तो आप इस, इस मेथड से इसको फास्ट बना सकते हो। बाकी हमने प्रीवियस मेथड इसीलिए बताया था क्योंकि आपको मैंने शुरू से ये बात बताया है रेशियो प्रोपोर्शन से ही कि जब कभी भी मोर या लेस दिया होता है तो हम अंतर लेते हैं, तो इसीलिए मुझे ये बताना जरूरी था कि हमने अंतर क्यों लिया था, है ना। दस परसेंट लॉस तो हमने लिया था नब्बे, दस परसेंट प्रॉफिट तो हमने लिया था एक सौ दस। अब यहाँ से देखेंगे तो अंतर है बीस परसेंट, यही बीस परसेंट जो है चार सौ के बराबर। तो हमने अंतर दिखाने के लिए मेथड आपको बताया, हम चाहते तो पहले ये भी आपको बता सकते थे, लेकिन हमने इसको इसलिए बताया ताकि मोर और लेस का मतलब डिफरेंस। ये मेरा एक कोडवर्ड है कि जब कभी भी मैथ में कोई भी क्वेश्चन हो, मोर और लेस वर्ड लिखा हो, वो किसी ना किसी का अंतर है, इस बात को आप ध्यान रखना। क्लियर है, समझ में आ गया हो गया? I hope कि ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। इसका और भी अभी सारे क्वेश्चन दिखाने वाला हूँ, ये तो अभी सीपी चल रहा है, फिर लास्ट में आएगा एसपी निकालने के लिए। तो एक और सीपी का क्वेश्चन देखते हैं, फिर हम लोग आएंगे इसका नेक्स्ट पार्ट में। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपके सामने लिखा हुआ है। मैं हर एक टाइप को टच करना चाहता हूं ताकि आपको एग्जाम में किसी भी लेवल का क्वेश्चन पूछे तो आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। इससे बाहर क्वेश्चन इसमें पूछा नहीं जाएगा। हमने एक क्वेश्चन जो अभी लिया था उसमें प्रॉफिट लॉस था। अब ये जो मैंने क्वेश्चन लिया है इसमें दोनों ही प्रॉफिट है। तो मैंने आपको क्या बताया था कि अगर प्रॉफिट परसेंट लॉस परसेंट होगा तो आप दोनों को जोड़ सकते हो, ठीक है। अगर एक प्रॉफिट है दूसरा भी प्रॉफिट है तो माइनस कर दो, अगर दोनों ही लॉस का है तो भी माइनस कर दो, क्लियर। और ये तो आपको कंफर्म है कि ट्वेंटी टू हंड्रेड रुपीज जो लेस दिया हुआ है ये किसी ना किसी का क्या है, अंतर है। पहले हम बात करेंगे ट्रिक की, ठीक है, उसके बाद फिर आपको मेथड से बना के दिखाऊंगा। क्या बोल रहा है कि एक व्यक्ति किसी वस्तु को बेचता है, उसे चार प्रतिशत क्या होती है, लाभ होती है, है ना, या लाभ होता है। If he sales, यदि वह उसे दो सौ रुपये कम में बेचा होता, सिंपल सी बात है, पहले उसने बेचा, कितने में बेचा पता नहीं, चार परसेंट का उसको क्या हुआ, लाभ हुआ। लेकिन ये बोल रहा है कि यदि वह उसे दो सौ रुपये कम में बेचा होता, अगर दो सौ रुपये कम में बेचेगा तो लाभ भी तो कम होगा, तो बोल रहा है कि उसे दो प्रतिशत का लाभ होता, ठीक है जी। आपको बोल रहा है कि उस वस्तु का क्रय मूल्य कितना था, तो आपको मैंने क्या बताया, दोनों अगर प्रॉफिट प्रॉफिट है तो माइनस होगा, प्रॉफिट प्रॉफिट माइनस होता है। तो चार परसेंट दो परसेंट को डिफरेंस कर दो, तो दो परसेंट जो है चार में से दो गया तो दो, दो परसेंट कितने के बराबर होगा बेटा, दो सौ के बराबर। एक परसेंट is equal to कितने के बराबर होगा, सौ के बराबर। अब आपको निकालना क्या है, सीपी, ठीक है। तो सौ परसेंट is equal to कितने के बराबर हो जाएगा, दस हजार के बराबर। अब आप देखो इस ट्रिक से कितना फास्ट बन रहा है। अगर आपको एक छोटा सा बात याद है कि प्रॉफिट प्रॉफिट क्या होता है, माइनस होता है, तो मेरा आंसर आ गया दस हजार। लेकिन हमने आपको क्या बताया था कि ये मोर और लेस का मतलब अंतर होता है। तो मैं आपको अब फिर लेंदीज में जाके दिखाता हूं जो मैंने प्रीवियस बताया था। आइए देखिए इधर, अगर मैं फोर परसेंट गेन की बात करूं, फोर परसेंट गेन, ठीक है, और यहां पर लिखेंगे टू हंड्रेड रुपीज लेस, देखो क्वेश्चन बिल्कुल ही करेक्ट है कि जब आप इस तरीके से बनाओगे तो आपको सब कुछ दिखेगा क्लियर। मैंने इसीलिए एरो लगा के लिखा है टू हंड्रेड रुपीज़ लेस, और फिर हम क्या लिखेंगे कि यदि वह उसे दो प्रतिशत लाभ पर बेचा होता। फोर परसेंट लाभ की बात करें तो एक सौ चार, यही होता है ना। टू परसेंट लाभ की बात करें तो एक सौ दो। तो आप देखो यहां पर बोल रहा है कि दो सौ रुपये कम, तो यहां पर परसेंटेज भी कम हो रहा है, है ना। कितना कम हो रहा है, दो परसेंट कम हो रहा है। अब इसी को हमने यहाँ पे डायरेक्ट लगा दिया दो परसेंट, क्लियर है। तो दो परसेंट जो कम है वही कितने के बराबर है, दो सौ के, क्योंकि कम is equal to कम। देखो मैथमेटिक्स का बहुत बड़ा लॉजिक है, इक्वल का मतलब हम बार बार हर एक क्वेश्चन में ये बात बोलते हैं कि इसका मीनिंग समझ जाओ। अगर ये कम है तो ये भी कम होना चाहिए। तो ये एक सौ चार से एक सौ दो कितना कम है, दो, तो दो is equal to दो सौ, क्योंकि कम percent is equal to rupees में कम, तो एक परसेंट is equal to सौ। अब आपको क्या निकालना है, सीपी, तो सौ परसेंट, आपका आंसर क्या आ गया, दस हजार। लेकिन अगर इसी में एसपी निकालने की बात करेगा तो कुछ नया नहीं बनेगा। मैं फिर भी ये क्वेश्चन आपको कराऊंगा अभी इसके बाद। लेकिन अगर आपको ये बोला जाए कि फाइंड द एसपी एट कुछ भी परसेंट दे देगा, थर्टी परसेंट प्रॉफिट, तो यहां तक मेथड बिल्कुल सेम रहेगा। Two percent is equal to two hundred, one percent is equal to hundred, बस सिर्फ लास्ट का लाइन चेंज हो जाएगा। चलिए आपके सामने एक क्वेश्चन नंबर है थर्ड, ठीक है, जिसमें हमने सेलिंग प्राइस के बारे में पूछा है। अभी तक जो दो क्वेश्चन हमने कराया उसमें हमने बात किया था कि सीपी फाइंड करने के लिए क्या-क्या किया जाता है, क्लियर। बाकी कॉन्सेप्ट पूरा वही है, मैंने बताया था आपको कि प्रॉफिट परसेंट, प्रॉफिट परसेंट क्या होगा, माइनस होगा, loss percent, loss percent minus होगा, प्रॉफिट लॉस क्या हो जाएगा, ऐड होगा, क्लियर है। तो अभी हम देखेंगे कि a shopkeeper sells an article at a loss of seven percent, clear है। सेवन परसेंट लॉस दिया हुआ है, सेवन परसेंट हम लॉस लिख लेते हैं, क्लियर है। If he sells it for rupees sixty four more, ये तो कंफर्म है कि ये जो चौंसठ रुपये अधिक दिया हुआ है ये किसी ना किसी का डिफरेंस है, ठीक है। यदि वह चौंसठ रुपये अधिक में बेचा होता तो उसे कितने प्रतिशत का गेन होता, नौ प्रतिशत का लाभ होता। क्लियर बात समझ में आ गया होगा। अब आपको ये बात जरूर क्लियर हो गया होगा कि लॉस है और प्रॉफिट है, यानी कि ये सेवन परसेंट का लॉस दिया हुआ है और ये नाइन परसेंट का प्रॉफिट दिया है, दोनों जुड़ेगा। पहले हम ट्रिक की बात कर लेते हैं, दोनों जुड़ेगा यानी नौ और सात कितना हो जाएगा, सोलह परसेंट। सोलह परसेंट जो है वही कितने के बराबर है, चौंसठ रुपये के बराबर है। बात क्लियर। एक परसेंट जो होगा वो कितने के बराबर होगा, चार के बराबर होगा।
अब मुझे सीपी नहीं निकालना है। बहुत बच्चे यहाँ पे गलती क्या करते हैं, पहले सीपी निकालता है फिर उसका एसपी निकालता है। तो आपको उस पर जाओ ही मत कि आपको सीपी निकालना है, नहीं, मुझे जैसे जैसे क्वेश्चन में बोल रहा है, मेरा क्वेश्चन यहाँ तक सॉल्व हो चुका है। अब मुझे क्या फाइंड करने के लिए बोल रहा है, then find the selling price at 20% profit. तो अगर वो सेलिंग प्राइस बोल रहा है तो हम सीपी नहीं निकालेंगे क्योंकि मेरा टाइम बर्बाद होगा, है ना, एक एक सेकंड को बचाना है। उसने बोला एसपी, तो आप इसी को बना दो एसपी। 20% प्रॉफिट का मतलब एसपी कितना होगा, 120%, तो आप सीधे निकाल दो 120%, आंसर हो जाएगा 4 गुने में 120 यानी कि 480 रुपये। ये देखिए आंसर। मतलब मैंने आपको एक बात बताया ना कि किसी भी सिचुएशन में हम दो ही ट्रिक का अप्लाई करेंगे। क्लियर है? लास्ट में जाके वही आ रहा है, एसपी निकालना है 100 प्लस माइनस परसेंट। क्लियर? आप प्रीवियस वीडियो जाके देखें, जो इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो पहले का वीडियो आपको देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बेसिक कॉन्सेप्ट हम फर्स्ट में या सेकंड में बात कर लेते हैं, जबकि ये कौन सा वीडियो है, क्लास नंबर है 3, यानी कि तीसरा पार्ट है, तो पार्ट 2 जो है वो हो चुका है, तो उसको आप देखोगे तभी आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। ठीक है, जो इस वीडियो को डायरेक्ट देख रहे हैं उसके लिए बोल रहे हैं, जो कॉन्टिन्यूसली देख रहे हैं उनको सब बात समझ में आ रहा होगा। ओके, ये तो हो गया कि एसपी निकालना था। अब अगर लेंदी की बात करें, कॉन्सेप्ट की बात करें, तो 7% लॉस ये बोल रहा है कि चौंसठ रुपये अधिक, चौंसठ रुपये अधिक में बेचा होता है ना, अधिक या कम का मतलब अंतर, तो उसे 9% का क्या होता, प्रॉफिट होता। अब आ जाओ मेथड में, 7% लॉस का मतलब 93% लिख सकते हैं, 93% क्लियर। 9% प्रॉफिट का मतलब 109%। अगर हम यहां से यहां तक का डिफरेंस देखें तो भी 16 हो रहा है, क्लियर है। अगर हम ऐसे देखेंगे तो अंतर दिखेगा, लेकिन ऐसे देख रहे हैं तो अंतर नहीं दिख रहा है। इधर हम क्या कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं। तो मैं आपको क्या बता रहा हूं कि ये मैंने बताया है आपको ट्रिक, अगर ये याद होता है तो ठीक है, अगर ये नहीं याद रहता है तो इसीलिए हम दूसरा भी कॉन्सेप्ट आपको बता रहे हैं, ये वाला चीज कि मोर और लेस का मतलब डिफरेंस। तब आप क्या करना, लॉस 7% 93, ठीक है, इतना लिखने की जरूरत नहीं है। 9% प्रॉफिट 109, दोनों का अंतर 16, 16% कितने के बराबर है, चौंसठ रुपए के बराबर है। बात क्लियर है। 1% इजकल टू कितने के बराबर है, तो 4 के बराबर हो जाएगा। क्लियर। अब मैं सीपी नहीं निकालूंगा क्योंकि मुझे क्या बोल रहा है वो, then find selling price at 20% profit. SP बोल रहा है कितने परसेंट पर, 20% प्रॉफिट पर, तो हम निकालेंगे 120%। ये बात आपको एक बात ध्यान रखना है, सबसे अच्छा पॉइंट जो है इस चैप्टर का क्या है, आपको जो गिवन होगा उससे आप 1% निकाल लो, और जो चीज़ पूछ रहा है ना सीधे डायरेक्ट वहीं पर अटैक करो। यानी कि अब एसपी पूछ रहा है तो ये नहीं कि हम सीपी निकालेंगे फिर एसपी निकालेंगे, टाइम बचेगा आपका, जो भी एक सेकंड दो सेकंड बच रहा है वो नेक्स्ट क्वेश्चन में आप उसको अप्लाई कर सकते हो। क्वेश्चन बचाना, टाइम बचाना, और वो आपके हाथ में है कैसे आप टाइम को सेव करते हैं, ठीक है। तो आज के वीडियो में हमने बात किया कि मोर और लेस का जो क्वेश्चन होता है दो तरीके से हमने बताया, सीपी निकालना, एसपी निकालना बता दिया, इसको कैसे सॉल्व किया जाता है, ठीक है। तो अभी जो है परसों आपका दिवाली आने वाला है, कल होगा छोटी दिवाली, तो आप लोगों को छोटी दिवाली और दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएं। आप लोग अच्छे से पटाखे जलाओ, ठीक है, पॉल्यूशन को ध्यान में रखते हुए, ठीक है जी। चलिए फिर हम लोग मिलते हैं एक नेक्स्ट सेशन के साथ, तब तक अपना ध्यान रखें, धन्यवाद।